हेलो गाइस तो केसे हो आपका मेरी चेनल में स्वागत है तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करने वाले 2015 की तेलगू लेंग्वेज रोमेंटिक ड्रामा फिल्म मली मली इदी रानी रोजुका मुवी को हिंदी डव वर्जन में नाम दिया हुआ है रियल दिल जला फिल्म की स्टोरी, स्क्रिन प्ले, राइटिंग, डिरेक्शन किया हुआ एकरांती माधवने लीड रोल में देखने को मिलेंगे सरवानन, नित्या मेनन सपोर्टिंग कार्श में देखने को मिलेंगे पवित्रा लोकेस, नजर, तेजे सुनी मेदिवाडा और पवनी गंगी रेटी फिल्म की कहनी की बात करें तो राजाराम यानिकी सरवानन, एक अस्पाइरिंग यंग एतलीट है जो अपनी मा के साथ रहता है और अपनी एक स्पोर्टिंग इवेंट के दोरान वो बुर्खा पेनी एक मुस्लिम लड़की से मिलता है जिसका नाम है नजीरा और नजीरा का केरिक्टर प्ले करती हुए नजर आएंगी नित्या मेनन और उसके बाद वो दोनों एक दुसरे से प्यार करने लग जाते है और उसी के बाद फिल्म में एक बड़ा सा ट्विश डाला हुआ है जिसके वज़े से कुछ अनेक्सपेक्टेड इंसिडेंट हो जाते है और वो दोनों यानि कि वो कपल सेपरेट हो जाता है आखिर में वो इंसिडेंट क्या है और उसी की वज़े से उनकी लाइश में क्या-क्या बदलावाते वो सब चीज़े जानने के लिए आपको ये पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी फिल्म की कहानी आपको थोड़ी फ्रेस नजर आईए और उसी के साथ फिल्म की कहानी में ब्रेक अप के बाद की सीचेशन दिखाई गई है फिल्म में मेचर रिलेसंसिप को बढ़या तरीके से हमारे सामने कवर करके दिखाया हुआ है सरवानन जो फिल्म के लीड एक्टर है एक बार फिर अपने एक्टिंग इबिलिटी प्रूव करते हुए नजर आते है फिल्म में अपने किर्दार को उन्होंने मेचर तरीके से निभाया हुआ है जिस तरह से उन्होंने एक एंटर्टेनिंग और लवेबल किर्दार प्ले किया हुआ है और उसके साथ अपने रोल में वो जिस तरह से इमोशन क्रियेट करते हैं यान कि जो इमोशनल सीन्स दिखाए गए वो उसमें बढ़िया तरीके से अपना काम दिखाने में कामियाब रहे है और खास करके उनके मा के और उनके बीच के जो सीन क्रियेट हुए जो emotional scene create किये गए वो काफी बढ़िया तरिके से handle किये हुए जिसकी वज़े से वो सभी emotional scene बढ़िया तरिके से हमें टच कर जाते हैं नित्या मेनन जो फिल्म की लीड एक्टरे से उन्होंने फिल्म में बढ़िया सा performance दिया हुआ है पूरी फिल्म में वो च्छा गई है जिस तरह से उन्होंने फर्स्टाप और श्यकंड आप दोनों में different role play किया हुआ है यानि कि उनका फिल्म के फर्स्टाप का रोल और उनका फिल्म के second half का रोल दोनों अलग है जैसे एक में आपको स्टोरी में बताया है कि फिल्म में एक बड़ा सा twist आता है वो twist फिल्म के फिल तारिफ है फिल्म के सबी रोमेंटिक सिन जो लीड पेर यानि की नित्या मेनार और सरवानन के बीच में क्रिएट किये गए वो बढ़िया तरीके से डायरेक्टर ने एक्जिक्यूट किये हुए है उन दोनों के बीच की केमेश्टरी भी बढ़िया जबदस नजर आती है और उन के बीच की एक केमेश्टरी फिल्म का मेज़ूर एट्रेक्शन था फिल्म का फ़र्ष्ट आप जिसमें आपको रोमेंस और साथी में एंटर्टेन्मेंट देखने को मिलेगा और वहीं सेकंड आपने आपको काफी एमोशनल और मेच्यूर सिन देखने को मिलेंगे सर्वानन का मा का किर्दा निबाना वाली एक्ट्रेस ने बढ़िया काम किया हुआ है वो अपने केरेक्टर में काफी एफेक्टिव नजर आ रही थी जिस तरह से उन्होंने सर्वानन के साथ अपने एमोशनल सिन प्ले किये हुए है वो सांधार है डारेक्टर ने फिल्म की स्टोरी को थोड़ी स्लो तरीके से नरेट किया हुआ है जिसकी वज़ा से फिल्म की पेस हमें थोड़ी स्लो नजर आएगी एक बार फिल्म में जो ट्विश्ट रिविल हो जाता है उसके बाद फिल्म की पूरी कहानी प्रिडिक्टेबल हो जाती है फिल्म का म्यूजिक अच्छा है और फिल्म के सभी गाने को बढ़िया तरीके से प्लेस किया हुआ है फिल्म का बेगरांड मुजिक डिसेंट है, सिनेमेटोग्राफी एक्सिलेंट है और साथ ही में एडिटिंग भी डिसेंट है क्योंकि फिल्म के सिकर नाप में थोड़े बहुत सिन कट किये जा सकते थे फिल्म के डिरेक्टर यानिकी करांती मादव उन्होंने फिल्म के साथ काफी बढ़िया काम किया हुआ है जिस तरह से उन्होंने स्टोरी लाइन हमारे सामने पेस की हुई है, जिस तरह से उन्होंने उस स्टोरी को नेरेट किया हुआ है, वो काफी ले तारिफ है उनके डिरेक्षन की काफी तारिफ करने पड़ेगी क्यूंकि उनोंने सबी लवेबल सीन और साथ ही में रोमेंस और उसी के साथ सबी एमोसिनल सीन्स को बढ़िया तरिके से सुपब तरिके से हमारे सामने एइग्जिक्यूट करके दिखाया हुआ है उन्होंने हिंदू और मुस्लिम के लव स्टोरी को बढ़या तरीके से सोकेश करके हमारे सामने पेस किया हुआ है तो कुल मिला के बात करें तो 2015 की दिलगू रोमेंटिक ड्रामा फिल्म मली मली दिरानी रोजू यानि की रियल दिल जला एक फिल गूड लव स्टोरी वाली फिल्में तो मैं इस फिल्म को 5 में से 3.5 स्टार की रेटिंग देता हूँ इस फिल्म में आपको काफी हाइलाइट पॉइंट देखने को मिलेंगे जिसमें सरवानन और नित्या मेनन का माइंड ब्लोईंग परफॉमस भी आपको देखने को मिलेंगे वो दोनों मिलके फिल्म को बढ़िया तरीके से हैंडल कर लेते हो साथ ही में क्रांती मादव का जबरदस डायरेक्षन और उसी के साथ उनके डायरेक्षन में क्रेट किये हुए emotional सीन जो बढ़ा तरिके से हमारे सामने execute करके डाले हुए और फिल्म के love story थोड़ी फ्रेस नदर आएगी जिसकी वज़े से आपको फिल्म देखने में मज़ा आएगा और वल तो ये एक अच्छी फिल्म है अगर आपको love story वाली फिल्म में देखना पसंद है तो ये फिल्म आपको ज़रूर पसंद आएगी ये फिल्म में आपको ज़रूर recommend करोंगा आपको ये फिल्म ज़रूर देखनी चाहिए तो बस आज के review में इतना ही था तो आज का हमा करना ना पूलेगा ठेंक्यो